हेलो माई देट टुफेमिली हर महाधेब कैसे हैं आप सब आशा करते हैं कि आप सब उगल ठीक होंगे अपने गहरों में अपनी फैमिली के साथ शुरप्चित होंगे अपनी लाइफ में बिजी होंगे और हम भी दम ठीक हैं तो देखिए आज आपके साथ सेर करने वाले हैं बहुती मस्त गाइद मौसम चेंज हो रहा है तो इस चीज का आप जरूर से यूज़ करिए अपने बच्चों के लिए यह है ग्लोई और इसकी लकडी है यह हमने कट कर सकते हो तो बस और इतना इस इसमें अधरक जाएगा हमें सिर्फ आयू और भाया जी दोनों बच्चों के लिए काड़ा बनाना है उन्हें हलके लगी सी खांसी है और हलकालका सा जुखाम लग रहा है तो कोई चीज प्रॉब्लम कोई बढ़ने से पहले अगर ऐसा कर देते ह नहीं है दवा की जरूरत नहीं पड़ती है इतना तो पक्का है तो इसको अच्छे से कूट लिया दोनों चीजों को और दो ग्लास पानी में इसको बॉइल होने के लिए रख दिया जब ही तक यह आधा कप रह जाएगा तब ही तक हम इसको बॉइल करेंगा अच्छे से बि चुट की प्रॉबल्म बिल्कुल खता में फिजाल की तो अभी 오늘도 इसने फीजो रहा है ना तो हर गर में इस पर बहुत बड़ः विलिव है क्याइस कोई भी कैसी भी ये दोल् Professor लोटी हुआ है तो यह है इसको में कर टीक नारी किन को टारे सब्सक्रदः कर लिए मिझा तिस इसने ड्लुटी से लिए 2 लीड़ कॉ invit जैसे हम पेपर यूस करते हैं रोटी ज़ादा लोग पेपर यूज करते हैं बर नहीं होता है ठीक वो तो फॉर पीसे हमने गोल गोल कट कर लिए और यह जो फॉम है ना यह कपड़ों में किसी के भी कपड़े जो बच्चों के हम लोग नियू कपड़े अपनी साडिया लाते उसमें ये foam निकली आता है तो यह हमने collect कर लिया था guys और बस foam बीच में रखा और two pieces एक उपर एक नीचे कपड़े के two pieces इस तरह से रखके और ऐसे जगर के सीधी सीधी लाइन से machine चला लिए स्कॉयर सेप में और उसके बाद में देख सकते हो आप इस तरह से बन गया और इसमें प्रॉब्लम आगे गाई हमने सोचा था यह two pieces हमने इसलिए बनाये थे और यह सीधा सीधा बनाया था इसमें अटेच करते हैं जो राउंड राउंड है ना आई होप अटकन उसका उस तरह से बनाते बट नहीं हो पाया क्योंकि वह बहुत ही थिक हो गया था यह जो फोम है यह काफी थिक थी तो हमने एक सिंगल सिंगल बना दिये एक अलग अलग दोनों को देख सकते हैं मसला किनारी में जो पाइपिंग लगा दी इस तरह से और two pieces अलग अल के तयार यह भी काफी अच्छा लग रहा था दो बने हुए तो बनाने के बाद हमने सबसे पहले इनको कर दिया वाश और इनको सूखने के लिए डाल दिया मसीन में सुखाया तो जल्दी सूख गए क्योंकि हमें आज ही इनको यूज करना था गाइस हमसे रहा नहीं जा रह दिन और क्या ही कहें बिजी भी नहीं कह सकते फ्री काम कर लो सारा निप्टा दो तो आज हमने स्लाइब करिए गाइस और अपना एक फूट से ला हुआ है और जो इंपोर्टेंट चीज थी आपके साथ करने वाली वाली आपके साथ सीयर भी करी है और इसको दूसरी तरह से जो फॉर्म था अंदर करना वह बहुत ज़्यादा था गाई इस वज़े से ऐसे बना दिया और उससे बनाएंगे जैसा पहले बनाना चाहिए तो चलिए भी बना लेते हैं खाना डिनर का टाइम होता ही जा रहा है साथ साथ बज़ गया है तो डिनर बना लेते हैं रागे हम डिनर में आज हम बनाने जा रहे हैं बेवी पटेटो नमक मिर्च के आलू बेवी पटेटो बाले और रोटियां से तो देख सकते हो अब गाई देख भूत आया है जिस्टे के हम भी तर नहीं लग रहा है यह कैसा भूत होता है गाई जिस्टे कि आप डरों के नहीं नहीं बना लेते हैं फटा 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 से रोटियां तो जी बनने लगी है हमारी कर्म कर्म रोटियां और सब्सक्राइब है जैसे कि आपको बतायागी था हमने बेवी पटेटो बनाए हुए आज नमंग मिर्च के आलू और बहुत ही टेस्टी लगते हैं गाई यह बी तो काफी सब्सक्राइब से बेवी पटेटो नहीं बनाए हुए थे आज पती जी ने बोला कि उन्होंने मार्केट में देखा और बस चट से खरीद ली यह चीज़े ऐसी होती है कि देखके ही लगता है कि हाँ यार अच्छी काफी टाम से खाई नहीं चलो स्कॉच बनाते हैं तो बस गर्म गर्म रोटियों में घी लगा दिया है और सब्जी भी निकाल रहे हैं और आजाईए फटा-फट से आप भी डिनर कर लीजे तो गईज मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आया तो प्लीज लाइक करिए शेयर करिए कमेंट करिए और न्यू है मेरे चैनल पे तो प्ल सब्सक्राइब कर दीजे गाईज चलते हैं मिलते हैं आपसे नेक्स ब्लॉग में तब तक के लिए बाबाई टेक केर गुड नाइट